जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Career Point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं SSC GD 2022 के एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे question, very very important question रहेंगे आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों आपको ये वीडियो लास्ट तक लगानी है, आप मान के चलिएगा आपके यहाँ पर दो नंबर आपके पक्के हो जाएंगे अगर आप ये वीडियो लास्ट तक लगाते हैं। दोस्तों अगर आप लोग पहली बार आए तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आपको आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों आपको पता है कि आपका SSC GD का फॉर्म निकल चुका है और SSC GD का जो एग्जाम होगा वो जनवरी में होगा। तो अभी से आप हमारे साथ जुड़ जाइए, आपकी तैयारी बेहतर से बेहतर कराएंगे, ठीक है ना। जीके और रीजनिंग के क्वेश्चन आपको डेली यहाँ पर हम प्रोवाइड कराएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Career Point पर। मैं अनिल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको टॉप 500 जीके के क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहे हैं, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही लाभदायक रहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक लगाइए और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए, ताकि आपके जितने भी डाउट हैं वो साथ साथ क्लियर होते चलें। दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ में नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करेंगे, ताकि आने वाली क्लासों का नोटिफिकेशन भी मिलता रहे आपको और आप लोग अपने फ्यूचर के लिए, अपने एग्जाम के लिए यहाँ पर प्रिपेयर हो सकें। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी करेंगे, अपने सभी दोस्तों को साथ शेयर करेंगे इस वीडियो को, ताकि वो भी यहाँ पर जुड़े, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को आगे बढ़ा सकें। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? साथियों कमेंट करेंगे दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दोस्तों याद रखिएगा अनाईमुदी है, ऑप्शन बी आपका अनाईमुदी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? सबसे उत्तम मिट्टी चाय की खेती के लिए कौन सी होती है? तो दोस्तों याद रखना लेटेराइट मिट्टी चाय की खेती के लिए उत्तम मिट्टी है, ऑप्शन सी आपका लेटेराइट मिट्टी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, वृद्ध गंगा किस नदी को कहा जाता है? वृद्ध गंगा किस नदी को कहा जाता है? किसको कहा जाता है? गोदावरी नदी को दोस्तों वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन डी आपका गोदावरी नदी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? किसको कहा जाता है? कावेरी नदी को दक्षिण की गंगा के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन सी आपका कावेरी नदी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है? साथियों कमेंट करेंगे मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों पेडोलॉजी कहलाता है, याद रखना ऑप्शन बी आपका पेडोलॉजी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप पर स्थित है? भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप पर है? तो दोस्तों याद रखना बैरन द्वीप पर है, ऑप्शन ए आपका बैरन द्वीप यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सोमपेस जनजाति कहाँ के निवासी हैं? सोमपेस जनजाति कहाँ के निवासी हैं? तो दोस्तों याद रखना निकोबार द्वीप के हैं, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा निकोबार द्वीप। नेक्स्ट है, न्यू मूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? न्यू मूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना बंगाल की खाड़ी में है। ऑप्शन डी आपका बंगाल की खाड़ी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कमेंट करना भारत का कौन सा द्वीप प्रवाल निर्मित है? भारत का कौन सा द्वीप है जो प्रवाल निर्मित है? तो दोस्तों याद रखना लक्षद्वीप जो है वो प्रवाल से निर्मित है। ऑप्शन ए आपका लक्षद्वीप यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारत का रूर किस पठार को कहा जाता है? भारत का रूर किस पठार को कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना छोटा नागपुर पठार को भारत का रूर कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका छोटा नागपुर पठार यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, जहां पर आज हिमालय पर्वत है वहां पहले कौन सा सागर था? जहां पर आज हिमालय पर्वत है वहां पहले कौन सा सागर था? कौन सा था? तो दोस्तों याद रखना टेथिस सागर। ऑप्शन डी आपका टेथिस सागर यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? तो दोस्तों याद रखिएगा वलित पर्वत है। ऑप्शन डी आपका वलित पर्वत यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा नदी डेल्टा नहीं बनाती? कौन सी नदी है जो डेल्टा निर्माण नहीं करती है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन डी ए और बी, यानी ताप्ती नदी, नर्मदा नदी। जो दो नदियां हैं जो डेल्टा नहीं बनाती हैं, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। कावेरी नदी दोस्तों जो ये है ये डेल्टा का निर्माण करने वाली नदी है, ये आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, धुआंधार जलप्रपात किस नदी में गिरता है? धुआंधार जलप्रपात है किस नदी में गिरती है? तो दोस्तों आपका सही होगा ऑप्शन डी नर्मदा नदी में। ऑप्शन डी नर्मदा नदी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज साथियों वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए एक बार जल्दी से। अगला क्वेश्चन है, कमेंट करना चट्टानों का अध्ययन क्या कहलाते हैं? चट्टानों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों याद रखना पेट्रोलॉजी। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा, चट्टानों का अध्ययन पेट्रोलॉजी कहलाता है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों क्या कहलाते हैं? लिम्नोलॉजी। ऑप्शन ए आपका सही होगा, झीलों का अध्ययन लिम्नोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों क्या कहा जाता है? बांगर कहा जाता है। ऑप्शन बी आपका बांगर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, पवन द्वारा निर्मित मैदान क्या कहलाते हैं? पवन द्वारा निर्मित मैदान क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? पेडी प्लेन कहलाता है। ऑप्शन ए आपका पेडी प्लेन यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? खादर कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका खादर यहाँ राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन साथियों, बताना जल्दी से, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? कौन सा है? तो दोस्तों अमरकंटक है। ऑप्शन डी आपका अमरकंटक यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किसके नाम से जाना जाता है? सांगपो के नाम से जानते हैं। ऑप्शन सी आपका सांगपो राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों याद रखना कितनी, 36। ऑप्शन डी आपका लक्षद्वीप में कुल 36 द्वीप है, याद रखना। ऑप्शन डी आपका 36 राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नीलगिरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी? नीलगिरी पर्वत की माला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोदा बेटा। ऑप्शन बी आपका दोदा बेटा यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, गारो खासी जयंतिया जनजातियां भारत के किस राज्य में रहती हैं? गारो खासी जनजातियां जनजातियां भारत के किस राज्य में रहती हैं? तो दोस्तों आपका से होगा मेघालय। ऑप्शन सी आपका मेघालय से होगा। और दोस्तों याद रखना, भारत में सबसे अधिक जो वर्षा होती है वो मेघालय राज्य में होती है। और सबसे कम की बात करें तो दोस्तों भारत में सबसे कम वर्षा लेह में होती है, सबसे कम लेह में होती है और सबसे अधिक जो होती है वो मेघालय में होती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है? कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? कौन सी है? काली मिट्टी। ऑप्शन डी आपका काली मिट्टी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भागीरथी अलकनंदा नदी किस स्थान पर आकर मिलती है? भागीरथी अलकनंदा नदी किस स्थान पर आकर मिलती हैं? तो दोस्तों याद रखना देवप्रयाग में। ऑप्शन ए आपका देवप्रयाग यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, नीलगिरी की पहाड़ी कहाँ पर स्थित है? दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम आपको टॉप 500 क्वेश्चन कराएंगे, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर लगाना है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी करना है सभी को, ठीक है, और अपने दोस्तों को शेयर करना है। तो दोस्तों नीलगिरी की पहाड़ी कहाँ पर है? तो आपका सही हो जाएगा तमिलनाडु में। ऑप्शन सी तमिलनाडु आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एमरोल्ड आइलैंड के नाम से किस द्वीप को जाना जाता है? एमरोल्ड आइलैंड के नाम से किस द्वीप को जाना जाता है? तो दोस्तों याद रखना अंडमान निकोबार को जाना जाता है। ऑप्शन बी आपका अंडमान निकोबार यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, जाड़े के मौसम में तमिलनाडु राज्य में वर्षा किस मानसून के कारण होती है? जाड़े के मौसम में तमिलनाडु राज्य में वर्षा किस मानसून के कारण होता है? तो दोस्तों याद रखना लौटता हुआ मानसून। कौन सा मानसून है? लौटता हुआ मानसून के कारण होता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ पर है?
कहां पर है? कावरती। ऑप्शन ए आपका कावरती यहां पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना कोसी नदी को कहा जाता है बिहार का शोक। ऑप्शन सी आपका कोसी नदी यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, आदम ब्रिज किनके बीच स्थित है? तो दोस्तों आदम ब्रिज किनके बीच में है? तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में स्थित है। ऑप्शन बी आपका तमिलनाडु और श्रीलंका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र सुषुप्त ज्वालामुखी किस द्वीप पर स्थित है? भारत का एकमात्र सुषुप्त ज्वालामुखी किस द्वीप पर है? तो दोस्तों याद रखना कौन से द्वीप पर है? नारकोंडम द्वीप पर। ऑप्शन डी आपका नारकोंडम द्वीप यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? दोस्तों कोसी नदी को कहा जाता है बिहार का शोक। बिहार का शोक कहा जाता है, हमने पीछे आपको बताया था। तो यहाँ पे बात हो रही बंगाल का शोक, तो दोस्तों बंगाल का शोक कहा जाता है दामोदर नदी को। ऑप्शन बी आपका शोक यहाँ पर दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है, याद रखना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती है? ऐसी कौन सी नदी है जो पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती है? कौन सी है? तो दोस्तों याद रखना ताप्ती नदी और नर्मदा नदी, दो नदियां हैं जो पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती हैं। ऑप्शन डी आपका बी और सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार की राजधानी कहाँ है? अंडमान निकोबार की राजधानी कहाँ पर है? तो दोस्तों कहाँ पर है? पोर्ट ब्लेयर में। ऑप्शन बी आपका पोर्ट ब्लेयर यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, काली मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? आप लोग सभी बताएंगे काली मिट्टी को किस नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों याद रखना रेगुड मिट्टी के नाम से। ऑप्शन बी आपका रेगुड मिट्टी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों बताना आप लोग, नर्मदा एवं ताप्ती नदी के बीच कौन सी पर्वतमाला स्थित है? नर्मदा एवं ताप्ती नदी के बीच में कौन सी पर्वतमाला स्थित है? तो दोस्तों आपका सही हो जाएगा ऑप्शन बी सतपुड़ा पर्वतमाला। ऑप्शन बी सतपुड़ा आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, आप लोग बताइएगा गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा को किस नाम से जाना जाता है? गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा को किस नाम से जाना जाता है? किसके नाम से? तो दोस्तों याद रखना मेघना के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए आपका मेघना यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण पश्चिम मानसून सर्वप्रथम भारत के किस राज्य में आकर टकराती? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों, कमेंट करना। दक्षिण पश्चिम मानसून सबसे पहले भारत के किस राज्य में आकर टकराती हैं? तो दोस्तों याद रखना केरल राज्य में। ऑप्शन डी आपका केरल राज्य राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में अधिकांश वर्षा किस मानसून से होती है? भारत में अधिकांश वर्षा किस मानसून से होती है? तो दोस्तों याद रखना दक्षिण पश्चिमी मानसून से। ऑप्शन ए आपका दक्षिण पश्चिम मानसून यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस पर्वतमाला को सह्याद्री कहा जाता है? किस पर्वतमाला को सह्याद्री कहा जाता है? किसको कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी आपका पश्चिमी घाट यहाँ पर से होगा। लाइक और शेयर जरूर करना दोस्तों। अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। अगला क्वेश्चन आपके लिए, काली मिट्टी का विस्तार कहाँ सर्वाधिक है? काली मिट्टी का विस्तार कहाँ पर सर्वाधिक है? तो दोस्तों याद रखना महाराष्ट्र में सबसे अधिक काली मिट्टी का विस्तार है। ऑप्शन डी आपका महाराष्ट्र राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जन्मदाता किसको माना जाता है? भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जन्मदाता किसको माना जाता है? किसको? डॉक्टर होमी जहांगीर बाबा को माना जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, यूएनओ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? यूएनओ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों आपका सही होगा 1945 में, 1945। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, देश का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की स्थापना कब की गई? देश का पहला परमाणु रिएक्टर दोस्तों अप्सरा है और याद रखिए इसकी स्थापना कब की गई? तो दोस्तों 1956 में। देश के प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की स्थापना 1956 में की गई। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, योजनाओं को अंतिम स्वीकृति या अनुमोदन किसके द्वारा प्रदान की जाती है? योजनाओं को अंतिम स्वीकृति अनुमोदन किसके द्वारा प्रदान की जाती है? तो दोस्तों याद रखना राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा। ऑप्शन बी आपका राष्ट्रीय विकास परिषद यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो दोस्तों पंचम, पांचवी पंचवर्षीय योजना में इंदिरा गांधी के द्वारा गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। ऑप्शन सी आपका होगा। उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, उनके द्वारा गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना में। अगला क्वेश्चन है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या है? बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या है? तो दोस्तों याद रखना 2012 से 2017। ऑप्शन बी आपका 2012 2017 यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, रमन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? रमन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना बेंगलुरु में। ऑप्शन डी आपका बेंगलुरु राइट आंसर होगा। नेक्स्ट याद रखना दोस्तों, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? सभी साथी आंसर देंगे, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों 1948 में। कब? 1948 में भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना की गई। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारी जल डी टू ओ की खोज किसने की थी? दोस्तों भारी जल जो होता है ना डी टू ओ, इसका फॉर्मूला होता है, रासायनिक नाम ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है, रासायनिक नाम केमिकल नेम ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है और इसका प्रयोग नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक के रूप में होता है। नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक के रूप में भारी जल का प्रयोग किया जाता है। तो इसकी खोज किसने की? तो दोस्तों याद रखना एच सी यूरे ने, एच सी यूरे ने भारी जल की खोज की थी। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, प्रत्येक वर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस को किस तिथि को मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो किस तिथि को मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन सी आपका 24 अक्टूबर यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, यूएनओ के प्रथम महासचिव कौन थे? यूएनओ के पहले महासचिव कौन नियुक्त किए गए थे? कौन थे दोस्तों? तो आपका सही होगा option B Trygve Lie Ghana. Option B Trygve Lie Ghana UNO के प्रथम महासचिव थे। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? B A R C Bhabha atomic research centre, Hindi में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र होता है। तो ये कहाँ पर है दोस्तों? कहाँ पर है? ट्राम्बे मुंबई। ऑप्शन ए आपका सही यहाँ पर ट्राम्बे मुंबई में स्थित है, याद रखना। नेक्स्ट है, यूएनओ की कार्यकारी भाषा कौन सी है? यूएनओ की कार्यकारी भाषा कौन सी है? तो दोस्तों कौन सी है यूएनओ की कार्यकारी भाषा? तो दोस्तों याद रखना अंग्रेजी और फ्रेंच दोनों क्या है यूएनओ की कार्यकारी भाषा है। तो ऑप्शन डी आपका ए और बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सी पंचवर्ष योजना पूरी तरह से असफल रही? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कौन सी पंचवर्ष योजना थी जो पूरी तरह से असफल रही थी? तो कौन सी रही थी? याद रखना तृतीय, तीसरी पंचवर्ष योजना पूरी तरह से असफल रही थी। ऑप्शन सी आपका तृतीय यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों कहाँ पर है? यह आपका नीदरलैंड में। याद रखना दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय नीदरलैंड में स्थित है। ऑप्शन ए आपका नीदरलैंड राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र यूएनओ में हिंदी में भाषण देने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? यूएनओ में संयुक्त राष्ट्र में हिंदी में भाषण देने वाला पहला व्यक्ति कौन है? तो दोस्तों कौन है? अटल बिहारी वाजपेयी है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों? अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी में भाषण देने वाला यूएनओ के अंदर पहला व्यक्ति है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, भारत में उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? भारत के अंदर उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राष्ट्रपति। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, देखिएगा पानी का घनत्व सबसे अधिक किस तापमान पर होता है? पानी का घनत्व सबसे अधिक किस तापमान पर होता है? तो दोस्तों याद रखना चार डिग्री सेल्सियस पर होता है। Option B four degree Celsius आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है देखिएगा, रेशम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? रेशम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो दोस्तों याद रखना राइट आंसर होगा ऑप्शन सी कर्नाटक राज्य में। ऑप्शन सी कर्नाटक राज्य में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कमेंट करना, पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दोस्तों याद रखना महेंद्रगिरी है। Option A Mahendragiri right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है सूर्य के सतह का तापमान कितना होता है? सूर्य के सतह का तापमान कितना होता है? तो याद रखना 6000 डिग्री सेल्सियस होता है। ऑप्शन सी 6000 डिग्री सेल्सियस आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है समुद्र का पानी किस विधि के द्वारा गर्म होता है? समुद्र का पानी किस विधि के द्वारा गर्म होता है? तो याद रखना संवहन विधि के द्वारा। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। याद रखना संवहन विधि के द्वारा समुद्र का पानी गर्म होता है, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है देखिएगा, सोरिया किस राज्य की जनजाति है? सोरिया निम्न में से किस राज्य की जनजाति है? तो दोस्तों याद रखिएगा Jharkhand. Option A right answer होगा, झारखंड राज्य की जनजाति है सोरिया, आप लोग याद रखना ऑप्शन ए झारखंड आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है? शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है? तो याद रखना यकृत में। ऑप्शन डी यकृत राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है उड़ीसा की पूर्व राजधानी कहाँ थी? उड़ीसा की पूर्व राजधानी कहाँ थी? तो दोस्तों याद रखना कटक में। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन है ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? ब्लीचिंग पाउडर का केमिकल रासायनिक नाम क्या होता है? तो दोस्तों याद रखना कैल्शियम हाइपोक्लोराइट होता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या होता है? Calcium hypochlorite. Option A right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? दोस्तों अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक शेयर करें। अगर आप यहां पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों देखिएगा ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या होता है? तो याद रखना कैंडेला। क्या होता है दोस्तों? कैंडेला होता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है देखिएगा, न्यूटन का आविष्कार किसने किया? न्यूटन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों याद रखना जेम्स चैडविक के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी जेम्स चैडविक आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है चकमा किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? चकमा निम्न में से किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? तो याद रखना मिजोरम की। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। याद रखना चकमा मिजोरम राज्य की प्रमुख जनजाति है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है नौसेना का पूर्वी कमान कहाँ स्थित है? नौसेना का पूर्वी कमान कहाँ स्थित है? तो याद रखना विशाखापट्टनम में। Option C Visakhapatnam right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है कोरबा किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? कोरबा किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? राइट आंसर होगा Chhattisgarh. Option A right answer होगा छत्तीसगढ़। आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों, सर्वाधिक दिनों तक अंतरिक्ष में रहने वाला विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया? सबसे अधिक दिनों तक अंतरिक्ष में रहने का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया? सुनीता विलियम्स ने। ऑप्शन बी सुनीता विलियम्स इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। आप लोग देखिएगा। नेक्स्ट है, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आंसर देंगे, पानी की टंकी में काई को रोकने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? पानी की टंकी में काई को रोकने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो याद रखना कॉपर सल्फेट का। ऑप्शन बी कॉपर सल्फेट आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है, देखिएगा दोस्तों, गैस को जब नियत ठंडा किया जाता है तो आयतन और तापमान पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों क्या पड़ता है? दोनों घटते हैं। गैस को जब नियत ठंडा किया जाता है तो आयतन और तापमान दोनों क्या होते हैं? डिक्रीज होते हैं, घटते हैं। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, आयतन भी घटेगा और तापमान भी घटेगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है तलचर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों तलचर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखना भारी जल के लिए। किसके लिए प्रसिद्ध है? भारी जल के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, भारी जल, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिए, किसी देश में मुद्रास्फीति होने से सबसे अधिक लाभ किसे मिलता है? किसी देश में मुद्रास्फीति होने से सबसे अधिक लाभ किसको मिलता है? तो दोस्तों याद रखिएगा लेनदार को। किसको मिलता है? लेनदार को सबसे अधिक लाभ मिलता है। ऑप्शन डी लेनदार राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है सीसा का सिक्का किस वंश के शासकों ने चलाया था? सीसा का सिक्का किस वंश के शासकों ने चलाया था? तो दोस्तों याद रखना सातवाहन वंश के शासकों ने सीसा का सिक्का सबसे पहले चलाया था। ऑप्शन ए सातवाहन वंश राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दोस्तों कमेंट करना जल्दी से।
हो जनजाति किस राज्य से संबंधित है? हो जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा झारखंड। ऑप्शन सी झारखंड इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, देखिएगा गैल्वेनाइजिंग में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? गैल्वेनाइजिंग में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों याद रखना जस्ता धातु का। ऑप्शन बी जस्ता राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, जयंतिया कहाँ की प्रमुख जनजाति है? जयंतिया कहाँ की प्रमुख जनजाति है? तो याद रखिएगा मेघालय की। Option A Meghalaya right answer होगा, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किसका उपयोग भूकंप की तीव्रता को मापने में किया जाता है? निम्न में से किसका उपयोग है भूकंप की तीव्रता को मापने में किया जाता है? तो याद रखना Richter scale. Option A Richter scale आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, देखिएगा स्पेक्ट्रम में सबसे कम तरंग दैर्ध्य किस रंग का होता है? स्पेक्ट्रम में सबसे कम तरंग दैर्ध्य किस रंग का होता है? तो याद रखना राइट आंसर होगा नीला। ऑप्शन बी नीला रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है विश्व का सबसे छोटा गणतंत्र कौन है? विश्व का सबसे छोटा गणतंत्र कौन है? तो याद रखिएगा नोरू। ऑप्शन सी नोरू आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों प्लाज्मा अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, प्लाज्मा अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो याद रखना गांधीनगर में। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। और दोस्तों ये जो गांधीनगर है ये गुजरात राज्य की राजधानी है, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिएगा रास तनुरा तेल रिफाइनरी किस देश में है? रास तनुरा तेल रिफाइनरी किस देश में स्थित है? तो दोस्तों याद रखिएगा राइट आंसर होगा सऊदी अरब में। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। रास तनुरा तेल रिफाइनरी कहां पर है? सऊदी अरब में। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है विश्व की सबसे छोटी सीमा वाला देश कौन सा है? विश्व की सबसे छोटी सीमा वाला देश कौन सा है? तो दोस्तों याद रखना Gibraltar. Option D right answer होगा जिब्राल्टर, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? बॉक्साइट निम्न में से किस धातु का अयस्क है? तो याद रखना एल्यूमिनियम का। ऑप्शन सी एल्यूमिनियम आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिएगा लेपचा किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? तो दोस्तों लेपचा किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? तो याद रखना Sikkim. Option A right answer होगा Sikkim. Option A right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया? कानबर्ग ने। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा कानबर्ग, आप लोग याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट है देखिएगा गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ स्थित है?
गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो याद रखना San Francisco, option B right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है, कमेंट करना धनपत राय किस साहित्यकार का नाम था? धनपत राय किस साहित्यकार का नाम था? तो दोस्तों याद रखिए राइट आंसर हो जाएगा प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद का नाम था धनपत राय, आप लोग याद रखना, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा मुंशी प्रेमचंद। नेक्स्ट देखिएगा, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो याद रखना कटक में, ऑप्शन डी कटक आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, देखिएगा विश्व की सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? विश्व की सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो याद रखना दोस्तों अंग्रेजी है, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। पहले चीनी भाषा थी मंदारिनी, अब अंग्रेजी भाषा सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है, ऑप्शन बी अंग्रेजी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, देखिएगा क्रिकेट बल्ले की चौड़ाई कितनी होती है? निम्न में से क्रिकेट बल्ले की चौड़ाई कितनी होती है? तो दोस्तों याद रखना चार दशमलव पांच इंच होती है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा चार दशमलव पांच इंच आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत रत्न पाने वाला एकमात्र पाकिस्तानी कौन था? भारत रत्न दोस्तों भारत देश का सर्वोच्च नागरिक है, नागरिक सम्मान है। तो दोस्तों भारत रत्न पाने वाला एकमात्र पाकिस्तानी कौन था? तो याद रखना Khan Abdul Ghaffar Khan, option B right answer होगा खान अब्दुल गफ्फार खान एकमात्र पाकिस्तानी जिसको भारत रत्न दिया गया, याद रखिए। नेक्स्ट है, उगते सूर्य का देश किस देश को कहा जाता है? उगते सूर्य का देश है किस देश को कहा जाता है? तो याद रखना जापान को। किसको कहा जाता है? जापान देश को उगते सूर्य का देश कहा जाता है, option D Japan right answer होगा। नेक्स्ट देखिएगा और आज का लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो दोस्तों याद रखना वेटिकन सिटी विश्व का सबसे छोटा देश है, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा। अगर आप यहाँ पर पहली बार आए, सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हमें कमेंट करके जरूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिएगा दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।